हेलो दोस्तों, आज हम सीखेंगे कि बिहार चरित्रपन यानी कि character certificate kaise banaye। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, step by step आपको समझाते हैं। इस वीडियो को देखने के बाद दोस्तों आपको दूसरे वीडियो को देखने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो, तो चलिए दोस्तों अपने डेस्कटॉप की ओर चलते हैं। तो सबसे पहले डेस्कटॉप में क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है दोस्तों, उसमें सर्च करना है S C R V I C service plus. उस पर बाद आपको फर्स्ट में जो लिंक आएगा उस पर आपको दोस्तों क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये अपने आर टी पी एस के वेबसाइट पे ले जाएगा। थोड़ा वेट करते हैं दोस्तों। वेट करने के बाद दोस्तों आपको लोक सेवाओं का अधिकार की सेवाएं में ऑप्शन फर्स्ट में है सामान्य प्रशासन विभाग, योजना एवं विकास विभाग, श्रम संसाधन। आपको दोस्तों गृह विभाग पर क्लिक करना है। गृह विभाग पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको आचरण प्रमाण पत्र के बनने के लिए क्लिक करना है। तो उस पर आपको क्लिक करने के बाद दोस्तों थोड़ा सा ये वेबसाइट में प्रवेश करेगा। प्रवेश करने के बाद इस तरह का डेस्कटॉप आपके सामने ओपन होगा। तो दोस्तों आप अपने अनुसार नेम, पिता का नाम, mobile नंबर, ईमेल आईडी, अस्थायी पता, आवेदक का ईमेल, अनुमंडल, वार्ड नंबर, पोस्ट ऑफिस, वर्तमान, ऊपर के जैसा यानी कि आपको फिल करना है। तो दोस्तों मैं अभी इसको स्टॉप करके मैं अपना फिल करता हूँ। तो दोस्तों मैंने अपने अनुसार फिल किया। फिल करने के बाद दोस्तों आपको जो है पेशा में यानी कि आप क्या है, स्टूडेंट है, सरकारी सेवा या कुछ भी है, जो आप स्टूडेंट है तो बनाइए। अब आवेदन का उद्देश्य में आप क्या करना चाहते हैं, तो दोस्तों मैं नौकरी, सरकारी सेवा में अस्थायी अनुबंध के आधार पर नौकरी, यानी कि आप किसी नौकरी के लिए करना चाहते हैं तो सरकारी सेवा में अस्थायी। उसके बाद पिछले दो वर्षों का दिवस विवरण, दोस्तों आपको जो है इसमें भरना है पिछले दो वर्ष का आपका रिकॉर्ड, क्या आप किसी के ऊपर क्या कुछ है तो वही भरना है। तो दोस्तों आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, उसके बाद अपना पुलिस स्टेशन, उसके बाद अपना पूरा एड्रेस लिखना है। एड्रेस लिखने के बाद दोस्तों आपको पूरा एड्रेस लिखना है। लिखने के बाद दोस्तों इसमें दो साल का रिकॉर्ड दर्ज करना है, यानी कि अस्थायी पता तो आपको टाइप में भरना ही है, और उस इसमें जो है आ, कितने इस दो साल यानी कि 2020 से 2022 तक आपका कैरेक्टर में कोई तरह का रिकॉर्ड मांग रहा है, तो इसको आपको दो साल का भरना है। तो जैसे दोस्तों मैंने अपना एड्रेस फिल किया, उसके बाद फ्रॉम मंथ, अब फ्रॉम मंथ में हम क्लिक करेंगे। फ्रॉम मंथ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको दिसंबर सेलेक्ट करना है और उसके बाद 2020 सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे हम हमेशा दो दो साल का हो जाएगा। फिर महीने दिसंबर करेंगे तो 2022, 2022 हम सेलेक्ट करते हैं। तो 2022 में दोस्तों अभी दिसंबर नहीं हुआ तो हम जुलाई तक देंगे, तो प्लीज जुलाई तक सेलेक्ट किए। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों उसके बाद सेल्फ डिक्लेरेशन में I agree पर क्लिक करना है। उसके बाद अपना कैप्चा फिल करना है। कैप्चा फिल करने के बाद दोस्तों आप जो भी कैप्चा है उसको फिल कीजिए और नीचे एक ग्रीन ग्रीन लेफ़्ट साइड में सबमिट का बटन होगा तो उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों फिर से ये अगले विंडो की तरफ़ ले जाएगा। ले जाने के बाद देखते हैं दोस्तों उसमें फिर तो दोस्तों ये आ गया। आप अपने अनुसार ऊपर स्क्रॉल करके आप अपना नाम पता पूरा देख सकते हैं। तो दोस्तों मैंने चेक कर लिया। चेक करने के बाद नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद, पूरा नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपको जो है पूरा एड्रेस पता देख लेने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करके आपको जो यहाँ अटैच एनेक्जर पर क्लिक करना है, आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों इसमें आप कुछ अटैच करना होगा, यानी कि आप किसी को डॉक्यूमेंट यानी कि निर्वाचन पहचान पत्र, आधार कार्ड कुछ सेलेक्ट कीजिए। तो मैंने आधार कार्ड को सेलेक्ट किया और चूज फाइल पर क्लिक किया। चूज फाइल पर जैसे चूज फाइल यानी कि चूज फाइल क्लिक करके आप अपना फाइल को जिस भी फाइल में रखें उसको आप यहाँ पे सेलेक्ट कीजिए। तो मैंने दोस्तों यहाँ पे आधार कार्ड रखा था, उसको हम सेलेक्ट करते हैं। ओपन कर, ओपन करने के बाद फिर आपको दोस्तों ओपन करने के बाद जैसे ही मैंने फिर से अपलोड किया तो थोड़ा सा साइज़ उसमें बड़ा हो गया था दोस्तों। मैंने फिर से एक डॉक्यूमेंट लिया, उसके बाद फिर से मैं अपलोड किया, उसके बाद सेव एनेक्जर पर क्लिक किया। क्लिक करने के बाद दोस्तों ये फिर से नए विंडो की ओर ले जाएगा। ले जाने के बाद दोस्तों आपको नीचे जो एक सबमिट बटन है उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब जो है फाइनल स्टेप है। अब इसके बाद दोस्तों आपका जो है character certificate वो फाइनल हो गया। अब आपको इसी तरह से download करना है। तो दोस्तों मैंने ये फाइनल कर लिया। अब इसको आप अपने computer में कंट्रोल पी, कीबोर्ड में कंट्रोल पी के दबाने से ये सेव एस हो जाएगा, यानी कि प्रिंट पे ऑप्शन भी है, यहाँ सेव एस कीजिए। सेव एस करने के बाद दोस्तों आप अपने यहाँ पे लोडिंग प्रीव्यू दिखा रहा है, यानी कि अभी थोड़ा देर वेट कीजिए। वेट करने के बाद आपके स्क्रीन पर आएगा तो आपको सेव करना। तो दोस्तों मेरे स्क्रीन पर आ गया है, मैं इसको सेव करता हूँ। सेव करने के बाद आपको अपने डेस्कटॉप पर, जैसे मैंने दोस्तों ये सेव किया, सेव करने के बाद अपने डेस्कटॉप पर उसके बाद कुछ नाम लिख दिया, तो मैं कुछ नाम लिख दिया हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको सेव पर क्लिक किए, करने के बाद ये डेस्कटॉप पे दोस्तों ये सेव हो गया, जैसा कि यहाँ आप लोग देख रहे हैं। तो मिलते हैं।